हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए आज मेरे पास जो फॉल्ट आया है इस तरह से आया है कि इसमें ग्राफिक्स का प्रॉब्लम है। तो इसमें मैंने जो कि डिस्प्ले भी चेंज करके मैंने इसमें देखा है। तो फ्रेंड्स आपको भी लगता होगा कि ये डिस्प्ले का प्रॉब्लम है, बट डिस्प्ले का प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए ये ग्राफिक्स किस तरह से hazy हो जाता है। ऑन होने के बाद डिस्प्ले में जो ग्राफिक्स है वो hazy हो जाता है। टच फुल वर्किंग है, लाइट फुल ऑन है, कोई दिक्कत नहीं है। बट देखिए इस तरह से इसमें ग्राफिक्स का जो इशू है, देखिए मैं आपको इसमें फुल डिटेल के साथ बताऊंगा इसमें कैसे कैसे क्या हुआ। तो मेरे पास देखिए ब्लू हो गया है और जब टाइपिंग वाइपिंग सब ठीक है, पूरा फर्स्ट क्लास है, क्योंकि मैं टाइपिंग करता हूँ तो ठीक चलता है। और लेकिन जैसे इसको लॉक करूँगा तो इसका डिस्प्ले ब्लू टाइप का हो जाता है। तो देखिए कीपैड जो है इसका फुल वर्किंग है। तो कंडीशन किस तरह से देखिए इसमें लाइनिंग लाइनिंग आता है और ग्राफिक्स का जो hazy भाव होता है, आपको लगेगा इसमें डिस्प्ले ख़राब है मैक्सिमम। लेकिन देखिए मेरे पास एक दो फ़ोन है, मतलब दो पैनल है। देखिए एक ये है और एक ये मेरे पास दूसरा भी एक है। ये इसमें भी मैं लगा के देख लेता हूँ एक बार। ये ओरिजिनल कॉम्बो है, तो हो सकता है इसमें कॉम्बो भी ख़राब हो सकता है, लेकिन हम एक बार और दूसरा फोल्डर इसमें लगा के देख लेते हैं। तो देखिए इसे ऑन हुआ। ऑन होने के बाद देखिए जैसे ऑन होने के बाद इसका ग्राफिक्स वाइट हो गया, वाइटनेस हो गया। तो फ्रेंड्स जहाँ तक ये प्रॉब्लम आता है ये रीसेट लाइन से आता है और इसकी जो ग्राफिक्स की वोल्टेज है उसमें अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो उसमें आ सकता है। तो मैं इसमें आपको स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इसमें जो फॉल्ट फाइंडिंग है वो आपको मैं करके बताऊंगा। तो फ्रेंड्स जिस तरीके से मैंने काम किया है आप इससे और और इजी तरीके से काम कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये ग्राफिक्स की जो प्रॉब्लम है किस तरह से आ रखी है इसमें। तो इसमें भी जो ग्राफिक्स एकदम डिस्प्ले पूरा एकदम साइड से डार्क हो गया है और देखिए किस तरह से इसमें ये हो रहा है। तो जहाँ तक मैं जानता हूँ कि दोनों डिस्प्ले ही ठीक है, क्योंकि मैंने और भी एक नया डिस्प्ले भी इसमें लगा के देखा है तो उसमें भी सेम प्रॉब्लम है। तो एक बार हम इसका जो कि voltage measurement, cool testing, hot testing सब तरीके से हम लोग उसको चेक करेंगे मल्टीमीटर से। तो फ्रेंड्स इसको पहले भी हम थोड़ा सा असेंबल कर लेते हैं।
तो हम लोग पहले इसका जो प्रोटेक्शन जो कवर है उसको हटा लेते हैं। तो वीडियो पे बने रहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका कवर अभी उठा दिया है, जो कि इसका प्रोटेक्शन लेयर कवर होता है। तो अब हम इसका थोड़ा कूल टेस्टिंग कर लेते हैं। मैंने सर बताया था आपको कि इसका जो रीसेट लाइन का इशू होता है, तो रीसेट लाइन के एक बार हम चेक करते हैं। तो बाएं तरफ से ऊपर की तरफ जो पिन है उसकी छः नंबर की पिन जो है वो रीसेट लाइन है। तो यहाँ पे देखिए रीसेट लाइन का जो इशू है वो आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसमें रीसेट लाइन में कोई रीडिंग नहीं है। रीडिंग ना होते हुए यहाँ पे शॉर्टिंग की तरह दिखा रहा है। देखिए छः नंबर का पिन है, देखिए यहाँ पे शॉर्टिंग शो कर रहा है। तो मैं अभी कूल टेस्टिंग में चेक कर रहा हूँ, तो यहाँ पे अगर आपका शॉर्ट होगा तो जीरो जीरो आता है। तो देखिए फ्रेंड, इस तरह से इसमें रीसेट लाइन में अगर शॉर्टिंग है तो आपका फ़ोन में ग्राफिक्स के रिलेटेड प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि इससे पहले मैंने नोट फोर में वीडियो बनाया था, उसका भी रीसेट लाइन का जो इशू था वो ग्राफिक्स चला जाता था। तो बार बार आपको ये चीज़ दिखा, देखिए यहाँ पे शॉर्टिंग है, बजर मोड में देखिए शॉर्टिंग भी हो रहा, आ रहा है। तो शॉर्टिंग का जो reset line, reset line direct जो है आपका P M six six zero से आता है, उसमें बीच में कोई कंपोनेंट नहीं है, जो कि हमारा चार्जिंग आईसी है। इसका रीसेट लाइन जो है वो P M six six zero से दिया गया है। तो एक बार इस आईसी को हम लोग रिमूव करके चेक करेंगे और टेस्ट करेंगे कि हम लोग का जो रीसेट लाइन है वो शॉर्टिंग है कि नहीं। तो पहले हमें सबसे पहले इसका रीसेट लाइन को ठीक करना पड़ेगा, उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहिए।
फ्रेंड्स मैंने जो इसको भी चेक किया है तो आईसी का मैंने इसको रिमूव कर लिया है। तो हम लोग इसका भी रीसेट लाइन को थोड़ा चेक कर लेते हैं कि हमारा जो शॉर्टिंग था वो हमारा गया है कि नहीं, और जो इसका रीडिंग नॉर्मल हुआ कि नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं इसका फिर से जो बाएं तरफ ऊपर की तरफ छः नंबर पिन है, इसका रीसेट लाइन था, दो तीन चार पाँच छः। देखिए छः नंबर में अभी कोई शॉर्टिंग नहीं है, इससे पहले शॉर्टिंग था लेकिन अभी कोई शॉर्टिंग नहीं है। कि पहले मैंने डायरेक्ट मोड में चेक किया था, डायरेक्ट मोड में बजर नहीं बजता है, आपका रीडिंग आता है। तो रीडिंग में आपका ज़ीरो ज़ीरो होना चाहिए। देखिए ये तो भूल दिखा रहा है, बट मैं बजर में चेक कर लेता हूँ, बट हमारा शॉर्टिंग इसमें भी नहीं है। देखिए तो फिर से देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर में देखिए हम लोग का कोई भी शॉर्टिंग इसमें भी नहीं है। मैं बार बार आपको दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो चेक करने में। तो इस तरह से देखिए मेरा डायरेक्ट मोड में भी चेक कर लेता हूँ। तो डायरेक्ट मोड में जो कि रीडिंग अभी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि आईसी से रीडिंग आती है, तो आईसी हम लोगों ने रिमूव कर दी है, तो आईसी वाली रीडिंग हमें अभी नहीं मिलेगी जब तक हम आईसी को नहीं लगाएंगे। तो रीसेट लाइन का जो फॉल्ट था हमारा, उसकी डायरेक्ट जो लाइन गई है वो आपकी P M six six zero L sorry फिर P M six six zero से आ रही है, तो मैंने आईसी को रिमूव कर दिया है। तो इसका मतलब ये बनता है तो कहीं ना कहीं हमारी ये P M six six zero जो आई सी है, जो कि चार्जिंग आई सी है, जो कि वीपीएच बनाती है, तो उसमें फॉल्ट था, तो इसीलिए वो शायद आपका रीसेट लाइन शॉर्ट था। देखिए मैं आपको बार बार दिखा दे रहा हूँ ताकि आप पिन को अच्छे से चेक कर सकें, वहाँ की रीडिंग देख सकें। तो मेरा जो बार बार दिखाने का मतलब यही होता है कि आपको अच्छी तरह, मेरे पास देखिए फ्रेश एक आई सी है सिक्स सिक्स जीरो, मैं भी इसको मदरबोर्ड में लगा दूँगा, उसके बाद फिर हम फिर चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो पे बने रहिए।
देखिए मैंने भी आईसी को लगा लिया है और अब मैं इसकी कूल टेस्टिंग से रीडिंग चेक करता हूँ। इसकी छः नंबर की पिन जो कि रीसेट लाइन थी, जो कि हमारे पहले शॉर्ट थी, और अब हम इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए छः नंबर पिन जो है, देखिए यहाँ पे भी रीडिंग आ चुकी है, चार सौ पैंसठ इस तरह से रीडिंग आ चुकी है। अगर आपका कोई भी मोबाइल होगा नोट फाइव प्रो का, तो उसमें आप देख सकते हैं कि रीडिंग इस तरह से आती है। नोट फाइव प्रो ये है एम आई का नोट फाइव प्रो, जिसमें रीडिंग अभी ठीक हो चुकी है, कोई कोई भी तरह की कोई शॉर्टिंग में नहीं है। तो हम अभी नेक्स्ट स्टेप इसको चेक कर लेते हैं कि हमारा जो फॉल्ट है वो ठीक हुआ है कि नहीं। तो फ्रेंड्स हम लोग अभी इसको पैनल में लगा लेंगे, उसके बाद हम लोग इसका जो कि वोल्टेज मेजरमेंट करेंगे और इसको देखेंगे कि हमारा जो फॉल्ट है वो ठीक हुआ है कि नहीं। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिए फ्रेंड्स, आपको जब भी ग्राफिक्स से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है तो आपको ग्राफिक्स सेक्शन में ही देखना पड़ता है, आपको लाइट सेक्शन में नहीं चेक करना है, आपको ओनली ग्राफिक्स सेक्शन में चेक करना है, क्योंकि ये फॉल्ट जो है ग्राफिक्स सेक्शन का है। तो मैं सेट को ऑन कर लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी भी हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हुआ है। हमारा रीसेट लाइन का जो प्रॉब्लम था वो हमारा सॉल्व हो चुका है, बट हमारा अभी भी ग्राफिक्स का जो इशू है वो रह गया है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इसकी वोल्टेज में अभी भी प्रॉब्लम है, तो हो सकता है इसकी वोल्टेज जो है फ़िल्टर नहीं हो रही होगी या कोई वोल्टेज मिसिंग होगी, तो हमें चेक करना पड़ेगा मल्टीमीटर से। तो मैं भी इसको चेक करता हूँ कि हमारा जो फॉल्ट है किस तरह से है। तो इसका जो डायग्राम है थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ इसमें, तो डायग्राम आपको मैं नहीं दिखा पा रहा हूँ। तो देखिए ये सेट हमारा अभी भी hazy है, तो तो मैं इसका वोल्टेज मेजरमेंट किस तरह से करता हूँ वो आप वीडियो में देखिए। देखिए फ्रेंड, नीचे की तरफ राइट साइड में आपको छः कैपेसिटर, सॉरी पाँच कैपेसिटर पैरेलल में लगे हुए हैं। तो मैं इसकी वोल्टेज में देखिए नीचे वाला जो सिरा है मैं अभी डीसी की रेंज में रखता हूँ, तो एक पोर्ट को ग्राउंड कर लेता हूँ। और इसमें देखिए ये आपका मैंने एक सॉरी मैंने ब्लैक को लगा दिया तो इसमें माइनस वोल्टेज दिखाया, यहाँ पे प्लस वोल्टेज आता है। तो मैंने एक्चुअली ब्लैक से चेक कर रहा हूँ तो वो माइनस में दिखाएगा। तो फ्रेंड्स ये माइनस में देखिए वोल्टेज देखिए इधर कम है, देखिए एक्चुअली मैं दोबारा आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए ये आपका, ये देखिए प्लस दिखा रहा है आपको 4.5, वोल्टेज भी थोड़ा कम है। और यहाँ पे देखिए यहाँ माइनस वोल्टेज आता है माइनस फाइव, तो यहाँ पे वोल्टेज जो है zero point four four zero है। और यहाँ पे इसकी जो सप्लाई थोड़ा देख लेता हूँ मैं अभी इसका इनपुट वगैरह जो यहाँ पे ऊपर जो कैपेसिटर है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ इसकी माइनस फाइव वोल्टेज सप्लाई आती है और इधर आती है कि ये प्लस फाइव, तो यहाँ वोल्टेज में कमी जो कि दिखाई दे रही है। तो कहीं ना कहीं हो सकता है आईसी फॉल्ट हो सकती है या कोई कंपोनेंट फॉल्ट हो सकता है। तो इस आईसी और कंपोनेंट के बीच में कोई भी कंपोनेंट और दूसरा नहीं है। इसकी मैंने इनपुट सप्लाई सबसे पहले आपको क्या करनी पड़ती है, देखिए जो दो सप्लाई होती है ना, प्लस फाइव और माइनस फाइव, तो माइनस फाइव की और प्लस फाइव की इनपुट सप्लाई जो कि वीपीएच पावर सप्लाई है उसको भी चेक करना पड़ता है। देखिए यहाँ मैं बार बार आपको दिखा रहा हूँ वोल्टेज मेजरमेंट करके, क्योंकि आप अच्छे से समझ सकें, आपका कभी भी ऐसा फॉल्ट आया तो आप तुरंत चुटकी बजा के उसको ठीक कर सकें। इस वीडियो पे बन रही है क्योंकि आईसी और कंपोनेंट इसके सिवा कुछ नहीं है। तो मैंने कैपेसिटर को चेक किया था तो उसमें कोई शॉर्टिंग नहीं दिखाई दे रही है। तो पहले मैं इसकी आईसी को चेंज करके देख लेता हूँ कि आईसी की बाइसिंग अगर ठीक से ना हो तो इसकी माइनस फाइव सप्लाई नहीं बनती है। तो फ्रेंड्स वीडियो पे बने रहिए। तो मैं तो फ्रेंड्स देखिए मैंने आईसी को अभी लगा लिया है और मैं उसके बाद फिर से चेक करता हूँ कि हमारा जो फॉल्ट है वो ठीक हुआ कि नहीं। देखिए फ्रेंड्स फ़ोन ऑन हो चुका है, दोनों आईसी को हम लोग चेंज कर चुके हैं। जो हमारी रीसेट लाइन शॉर्ट थी वो ठीक हो चुकी है और जो P M six six zero L से जो इसकी सप्लाई है जो बनती है minus five mine plus minus five और प्लस फाइव, उसको हम लोग एक बार मेजरमेंट कर लेते हैं और चेक करेंगे कि वो वोल्टेज हमारी अभी तक बनी है कि नहीं बनी है, क्योंकि यहाँ पे माइनस फाइव जो कि नहीं बन रही थी।
वो बननी चाहिए। अभी भी नहीं बनी है तो मैं आपको दिखा देता हूँ माइक्रोस्कोप का कैमरा ऑन करके, तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो फ्रेंड्स देखिए प्लस फाइव फोर पॉइंट एट यहाँ पे बनी है, फोर पॉइंट नाइन, लेकिन ये भी कंप्लीट ठीक नहीं है। यहाँ पे माइनस फाइव बननी चाहिए, दो कैपेसिटर है। तो जहाँ तक मुझे प्रॉब्लम अभी लग रही है कि ये कैपेसिटर और आईसी के बीच में तीसरा कोई कंपोनेंट अभी नहीं है, तो जहाँ तक इसमें जो फॉल्ट है वो हंड्रेड टेन परसेंट दो जो कैपेसिटर इसमें दिए हुए हैं फ़िल्टर के लिए, वो फ़िल्टर शायद नहीं हो पा रहा है। तो मैं भी ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं इसके दो कैपेसिटर फ़िल्टर है उसको चेंज कर लेता हूँ और उसका फिर हम लोग चेक करेंगे। तो आशा करते हैं उसका, उसके बाद हमारा जो फॉल्ट है वो हंड्रेड टेन परसेंट ठीक हो ही जाना चाहिए, क्योंकि अभी हमारे पास कोई भी कंपोनेंट नहीं बचा है। इसकी इनपुट अगर ठीक है और आईसी की, आईसी को हमने चेंज कर लिया, आईसी की बाइसिंग अगर ठीक है, तो हमारे ये दो कैपेसिटर जो दस जो टेन माइक्रोफैराड के कैपेसिटर है, हम किसी और मदरबोर्ड से भी लगा सकते हैं टेन माइक्रोफैराड का कैपेसिटर, या फिर मेरे पास सेम मदरबोर्ड था एक डेढ़, मैं उसमें से टेन माइक्रोफैराड के दोनों कैपेसिटर को चेंज कर दूँगा, क्योंकि उतना टाइम अगर वेस्ट करेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो डायरेक्टली हम इसके कैपेसिटर को ना चेक करके चेंज कर देंगे। मैं आपको ये सब कैपेसिटर भी चेक करके कैसे दिखते हैं वो भी आपको चेक करके बताऊंगा कोई वीडियो में। तो फ्रेंड्स पहले हम इस फॉल्ट को अभी ठीक कर लेते हैं, क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो मैं किस तरह से इसमें काम कर रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप, आपको उसी तरीके से काम करना है। फ्रेंड्स इसमें दो तरह का फॉल्ट इसमें है, जो कि एक है रीसेट लाइन का, जो कि शॉर्टिंग थी, वो मैंने क्लियर करने के बाद भी वो शॉर्टिंग हमारी ठीक हो गई है, लेकिन फिर भी हमारा जो फॉल्ट है वो सेम है। क्योंकि आपने इससे पहले कभी-कभी कोई वीडियो में देखा हो रीसेट लाइन की वजह से ग्राफिक्स का इशू आता है। तो रीसेट लाइन को हमने, हमें जो सॉल्व हमने किया उसके बाद भी हमारा जो फॉल्ट ठीक नहीं हुआ। तो वोल्टेज जो कि बनना चाहिए जो कि नहीं बन रहा था। तो डिस्प्ले का जो इशू आता है वो इस तरह से आता है। देखिए मैं इसके दोनों कैपेसिटर जो कि सेम वैल्यू के होने चाहिए, तभी आपका माइनस फाइव बनेगा। देखिए इसके बगल वाला जो है फीडबैक कैपेसिटर है। एक्चुअली टाइम नहीं मिलता इसलिए मैं डायग्राम आपको नहीं दिखा पाता हूँ। तो फॉल्ट को कैसे करना है मैं डायरेक्ट आपको प्रैक्टिकल दिखा रहा हूँ कि इस तरह से आप करिएगा तो आपका हंड्रेड टेन परसेंट कोई भी ग्राफिक्स सेक्शन का फॉल्ट हो कैसा भी आप आराम से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए अब मैंने जो उसके कैपेसिटर दोनों उसको चेंज कर दिया है। तो हमारे पास अभी कोई कंपोनेंट बचा नहीं कि जो हम चेंज करेंगे। देखिए फ्रेंड्स आप पहले इसका कंपोनेंट भी चेक कर, चेंज करके देख सकते हैं। मैंने इसमें आईसी चेंज किया, मुझे जैसा समझ में आया। अगर आपको इससे और भी अच्छा आइडिया अगर आता हो ठीक करने का, रिपेयरिंग करने का, फाइंड करने का, तो उसको आप कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि इसी तरीके से करना है आपको।
आप पहले कैपेसिटर को चेंज करके भी देख सकते हैं, लेकिन कैपेसिटर चेक करने का मल्टीमीटर आपका होना चाहिए, तभी आप फाइंड कर पाएंगे। बहुत सारा मतलब होता है कि आपको उसका रीडिंग जो है ठीक आता है, तो रीडिंग पे मत जाइए, आपको चेंज करके भी देखना पड़ता है, क्योंकि ये अंदर से लीकेज हो जाते हैं। जब सप्लाई जब इसके अंदर इनपुट होती है तो वो लोड नहीं ले पाते हैं, तो वो लीकेज हो जाते हैं। इस तरह से सप्लाई हमारी नहीं बनती है। तो हम इसको ऑन करके सप्लाई, सबसे पहले हमारा जो मेन मकसद है सप्लाई को लाना है। यहाँ पे माइनस फाइव जब तक नहीं आएगा तब तक हमारी वोल्टेज की जो प्रॉब्लम है, जो ग्राफिक्स की, वो इस तरह से इशू होगी। तो हैंडसेट हमारा जो है कि ऑन हो चुका है, नहीं ऑन नहीं है, ऑन कर लेते हैं। तो हैंडसेट हमारा ऑन हो चुका है। ऑन होने के बाद ग्राफिक्स चला जाता था। मैं इसको चार्ज में ला लेता हूँ कि बैटरी शायद लो है इसकी, या फिर बैटरी की डिस्टर्ब हो सकती है। तो फिर हम इसकी वोल्टेज मेजरमेंट कर लेते हैं। तो वोल्टेज को हम डीसी के रेंज में सेलेक्ट करते हैं। ये देखिए आपको मल्टीमीटर दिखाई दे रहा होगा ध्यान से। तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी वोल्टेज जो मेजरमेंट है, देखिए यहाँ प्लस फाइव पूरा एक्यूरेट आ चुका है, यहाँ पे माइनस फाइव पूरा एक्यूरेट आ सकता है और आ भी चुका है। ये देखिए किस तरह से इसमें वोल्टेज जो कि आ चुके हैं। पहले इसमें 4.9 के तकरीब वोल्टेज था, और लेकिन जब इसका जो कैपेसिटर जो फिल्टर प्रॉब्लम था उसी का शायद फॉल्ट था। तो देखिए हैंडसेट और हैंडसेट भी हम लोग का ओके हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो डिस्प्ले का जो ग्राफिक्स वाला जो इशू था वो एकदम हमारा ओके हो चुका है। तो कंप्लीट फ़ोन को हम ऑन करके देख लेंगे, उसके बाद टाइपिंग करके टच चेक करके उस तरह से हम प्रॉपरली चेक कर लेंगे हमारा डिस्प्ले में फॉल्ट हमारा है कि नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, में जो वोल्टेज का जो प्रॉब्लम था वो पहले से ही था, लेकिन हमने कैसे कोई स्टेप बाय स्टेप सॉल्व किया। देखिए डिस्प्ले का जो है प्रॉपर काम कर रहा है, कोई ग्राफिक्स का कोई इशू नहीं है। ये देखिए मैं बार बार आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स आपको ये भी समझ लेना चाहिए कि इसमें जब ग्राफिक्स के वोल्टेज ठीक आ चुके हैं तो हमारा जो फॉल्ट नहीं होना चाहिए। ये देखिए इसमें जो माइनस फाइव का फॉल्ट था, माइनस फाइव अगर वो ड्रॉप हो रहा था, वो शॉर्ट हो रहा था, उसका जो कैपेसिटर जो अंदर से अंदर से ख़राब हो चुके थे, लेकिन उसमें कोई किसी तरह की कोई शॉर्टिंग नहीं थी। तो वो किस तरह से मैंने फाइंड किया। तो please thank you for watching my YouTube channel, subscribe.